और अब बात करेंगे जम्मु कश्मीर की जहां पर जम्मु संभाग के उधंपूर में सनिवार को गंगा आरती की तर्च पर संध्या कालीन देवी का आरती का अगाश किया गया है और इसमें अस्थानिय लोगों के अलावा परधान मंत्री कारियाले में राजमंत्री तेंद्र सिंग ने कहा है कि इससे देवी का नगरी को नई पहचान मिलेगी और परिया तक कभी बठावन होगेगा यहां से पिछले 25 साल को हूँता है तब से रह रहा हूँ बैने इतना बढ़िया चीज नहीं देखी आई तक बरी आंखे इतनी भराई है नमी से बहाई है क एतनी खुशी कि यह कि यह कि वर नट प्रोड नट प्रोड पर कलचर एट विवर दिर वादी अनिधिन विच वी नट बीड़ाई है तो बीजेपी और डाक्र साब की आखो का कायल हो कि उनों ने इसको पहचाना कि हमारे को कैंच हमें हमारा कलचर चाहिए पैसे से कुछ न आज गवर्मन्ट ओफ इंडिया की डारेक्शन थी नदी उत्सव की और पूरे देश में ये नदी उत्सव बनाया जा रहा है हमने सोचा उधंपुर देविकाक में बसा हुए और देविका उधंपुर में बसी हुई है और आज आपने ये नदी उत्सव देखा ये पहला था हर रेगिलर फीचर बनाने के लिए हम अब मेहनध करेंगे और अगले 14 दिन के बाद मेरी कोशेश ये है कि हम इसको रेगुलर Spencer बनाए पंडितों के सम्हूँ से मेरी बात हुई है जो दिन उजड़ा पड़ासा वहां पर भी कारे प्रारभ हो चुका है इसी परकार highway village का जो concept हिंदुस्तार में आया तो पहले दो highway villages में से एक उधुपूर में और एक कठूगा में कठूगा में कुछ काम रुका है क्योंकर national highway की widening हो रही यहां गड़ी के पास वो काम जारी है एक्सप्रेस कॉरीडॉर का काम जारी है जब वो तयार हो जाएगा तो पात्र छे साड़े छे घंटे में उधुपूर से आप दिल्ली पहुंच पाएंगे किसी को रेल गाड़ी हवाई इजाज में बैठने की इच्छा नहीं होगी घर के आंगन से काड़ी निकाली और कभी भी आपकी मनशा करें आप दिल्ली पहुंच जाए और मुझे लगता है कि एक एक जो इंडस्ट्रियल स्टेट का काम शुरू है नई इंडस्ट्रियल पैकेज के माधियम से उससे युवाओं के लिए बहुत सारे अफसर होंगे स्टार्ट अप्स के लिए